अस्सलामुअलैकुम, Maira Malik Diaries में आपको खुशामदीद। आपका बेहद शुक्रिया कि आपने मेरी वीडियो देखने के लिए वक्त निकाला। <laughs> जी हाँ, आज हम जिक्र करने वाले हैं पाकिस्तान शोबिज़ इंडस्ट्री के 10 अमीर तरीन अदाकाराओं और अदाकारों के बारे में, जो पाकिस्तान की तफरीही सनत से लाखों नहीं करोड़ों रुपए कमा रहे हैं। और उनको फेमस किसने किया है? आपने और हमने। तो चलिए वीडियो में बने रहिएगा एंड तक और वीडियो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब अभी से कर दें, बाद में भूल ना जाइएगा। तो वीडियो का आगाज किए लेते हैं। अदाकारों, हदायतकारों और मुसन्निफ़ीन की नाकाबिले यकीन सलाहियतों की बदौलत हालिया बरसों में पाकिस्तान की तफरीही सनत तेज़ी से तरक्की कर रही है। ये बासलाहियत अफराद पाकिस्तानी ड्रामों और फिल्मों को दुनिया भर में मकबूल बनाते हुए दुनिया भर के शायकीन के दिलों पर कब्जा करने में कामयाब हुए हैं। सनत की तेज़ी से तरक्की के साथ ये कोई ताज्जुब की बात नहीं है कि पाकिस्तानी अदाकारों का शुमार दुनिया के अमीर तरीन अफराद में होता है। आज की इस वीडियो में हम जिक्र करेंगे उन 10 अमीर तरीन अदाकारों का जो पाकिस्तान की तफरीही सनत में से बहुत सारे पैसे कमा रहे हैं। सबसे पहले जिक्र करते हैं फवाद खान का। <laughs> फवाद खान एक ऐसा नाम है जो किसी भी तारुफ का मुहताज नहीं। वो न सिर्फ एक नाकाबिले यकीन हद तक बासलाहियत अदाकार हैं, बल्कि एक कामयाब मौसीकार भी हैं। फवाद ने सबसे पहले पाकिस्तान की तफरीही सनत में मकबूल ड्रामा सीरियल हम सफ़र से कदम रखा, जिससे उन्हें बैनुल अक़वामी सतह पर पहचान मिली। उसके बाद उन्होंने मुख्तलिफ कामयाब प्रोजेक्ट्स पर काम किया और अपनी परफॉर्मेंस के लिए कई अवार्ड्स भी जीते। फवाद की मजमूई मालियत का तखमीना तकरीबन 25 मिलियन डॉलर है, जिससे वो पाकिस्तान के अमीर तरीन अदाकार बन गए हैं। उन्होंने बॉलीवुड में भी काम किया है और हिंदुस्तान में एक काबिल ज़िक्र परिस्तार की पैरवी हासिल की है। फवाद की मकबूलियत और काबिलियत ने उन्हें इंडस्ट्री में सबसे ज़्यादा मतलूब अदाकारों में से एक बना दिया है। दूसरे नंबर पर जिक्र करेंगे माहिरा खान का। <laughs> जी हाँ, माहिरा खान का शुमार पाकिस्तान की मकबूल तरीन और कामयाब अदाकाराओं में होता है। उन्हें सबसे पहले फवाद खान के साथ ड्रामा सीरियल हमसफ़र में अपने किरदार से पहचान मिली। माहिरा ने इसके बाद पाकिस्तान और बॉलीवुड दोनों में कई कामयाब प्रोजेक्ट्स में काम किया। माहिरा की मजमूई दौलत का तखमीना तकरीबन 6 मिलियन डॉलर लगाया गया है, जो इन्हें पाकिस्तान की अमीर तरीन अदाकाराओं में से एक बनाती है। वो कई मारूफ ब्रांड्स की ब्रांड एम्बेसडर भी रह चुकी हैं और मुख्तलिफ समाजी कामों में काम कर चुकी हैं। उसके बाद जिक्र करेंगे हमजा अली अब्बासी का। जी हाँ, हमजा अली अब्बासी एक अदाकार, हदायतकार और प्रोड्यूसर हैं। उन्हें सबसे पहले ड्रामा सीरियल प्यारे अफजल में अपने किरदार से पहचान मिली। हमजा ने इसके बाद कई कामयाब प्रोजेक्ट्स पर काम किया और अपनी परफॉर्मेंस के लिए कई अवार्ड्स भी हासिल किए। हमजा की मजमूई मालियत का तखमीना तकरीबन 5 मिलियन डॉलर लगाया गया, जिससे वो पाकिस्तान के अमीर तरीन अदाकारों में से एक हैं। वो एक फ़आल सियासी मुबस्सिर भी रहे और मुख्तलिफ समाजी कारकुनों में भी शामिल रहे।
अली ज़फ़र का जिक्र करते हैं। अली ज़फ़र एक अदाकार, गुलकार और नगमा निगार हैं। उन्होंने सबसे पहले अपने एल्बम हुक्का पानी से पहचान हासिल की, जो फौरी तौर पर हिट हो गया। अली ज़फ़र ने इसके बाद कई कामयाब प्रोजेक्ट्स पे काम किया और बॉलीवुड में भी जाकर अपनी अदाकारी के और गुलकारी के जौहर दिखाए। अली ज़फ़र की मजमूई मालियत का तखमीना तकरीबन $4 मिलियन लगाया गया, जिससे वो पाकिस्तान के अमीर तरीन अदाकारों में से शुमार होने लगे। वो कई मारूफ ब्रांड्स के ब्रांड एम्बेसडर भी रह चुके हैं और मुख्तलिफ समाजी कामों में भी काम कर चुके हैं। और आइए अब जिक्र करते हैं इमरान अब्बास का। एक खूबसूरत अदाकार इमरान अब्बास एक अदाकार, मॉडल और गुलकार हैं। उन्होंने पहले अपनी मॉडलिंग करियर से पहचान हासिल की और बाद में ड्रामा सीरियल उमराव जान अदा से अदाकारी का आगाज़ किया। इमरान ने इसके बाद कई कामयाब प्रोजेक्ट्स पर काम किया और अपनी परफॉर्मेंस के लिए कई अवार्ड भी जीते। इमरान की मजमूई मालियत का तखमीना तकरीबन $3 मिलियन है, जिससे वो पाकिस्तान के अमीर तरीन अदाकारों में से एक हैं। वो कई मारूफ ब्रांड्स के ब्रांड एम्बेसडर भी रह चुके हैं और मुख्तलिफ सोशल वर्क के काम भी करते रहते हैं। और अब जिक्र करते हैं आपके पसंदीदा, हमारे पसंदीदा हमायूं सईद का। <laughs> जी हाँ, हमायूं सईद एक अदाकार, प्रोड्यूसर और हदायतकार हैं। उन्हें सबसे पहले ड्रामा सीरियल दिल लगी में अपने किरदार से पहचान मिली। हमायूं ने इसके बाद कई कामयाब प्रोजेक्ट्स पर काम किया और अपनी परफॉर्मेंस के लिए कई अवार्ड जीते और लाखों मद्दाहों में इजाफा किया। हमायूं की मजमूई मालियत का तखमीना तकरीबन $2.5 मिलियन है, जिससे वो पाकिस्तान के अमीर तरीन अदाकारों में से एक हैं। वो कई मारूफ ब्रांड के एम्बेसडर रह चुके हैं और मुख्तलिफ समाजी कामों में भी काम करते रहते हैं। और अब इसके बाद जिक्र करेंगे हम फ़हद मुस्तफ़ा का। जी हाँ, जी तो पाकिस्तान के फ़हद मुस्तफ़ा एक अदाकार, मेज़बान और प्रोड्यूसर हैं। उन्होंने सबसे पहले अपने किरदार से पहचान हासिल की, वो था ड्रामा सीरियल मैं अब्दुल कादिर हूँ। उसके बाद फ़हद ने कई कामयाब प्रोजेक्ट्स पर काम किया और कई मशहूर गेम शोज़ की मेज़बानी भी की। फ़हद की मजमूई मालियत का तखमीना तकरीबन $2 मिलियन है, जिससे वो पाकिस्तान के अमीर तरीन अदाकारों में से एक शुमार होते हैं। वो कई मारूफ ब्रांड्स के ब्रांड एम्बेसडर भी रह चुके हैं और सोशल वर्किंग के कामों में भी उनका काफ़ी सारा हाथ है। इसके बाद जिक्र करेंगे सबा कमर का। सबा कमर का शुमार पाकिस्तान की बासलाहियत अदाकाराओं में होता है। उन्हें सबसे पहले ड्रामा सीरियल मात में अपने किरदार से पहचान मिली। सबा ने इसके बाद कई कामयाब प्रोजेक्ट्स पर काम किया और अपनी परफॉर्मेंस के लिए कई अवार्ड भी जीते। सबा की मजमूई मालियत का तखमीना तकरीबन $1.5 मिलियन है, जो इसे पाकिस्तान की अमीर तरीन अदाकाराओं में से एक बनाती है। वो कई मारूफ ब्रांड्स की ब्रांड एम्बेसडर भी रह चुकी हैं और सोशल वर्किंग के काम भी करती रहती हैं।
इसके बाद जिक्र करेंगे बिलाल अब्बास खान का। पाकिस्तानी एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री का एक उभरता हुआ सितारा। उन्हें सबसे पहले ड्रामा सीरियल रंग रेजा में अपने किरदार से शोहरत मिली। बिलाल ने इसके बाद कई कामयाब प्रोजेक्ट्स पर काम किया और अपनी परफॉर्मेंस के लिए कई अवार्ड भी जीते। बिलाल की मजमूई मालियत का तखमीना तकरीबन $1 मिलियन है, जिससे वो पाकिस्तान के अमीर तरीन अदाकारों में शुमार होते हैं। वो भी कई मारूफ ब्रांड्स के ब्रांड एम्बेसडर रह चुके हैं और सोशल वर्किंग का काम भी करते हैं। इसके बाद जिक्र करेंगे आयज़ा खान का। आयज़ा खान का शुमार पाकिस्तान की मकबूल तरीन अदाकाराओं में होता है। उन्हें सबसे पहले ड्रामा सीरियल प्यारे अफजल में अपने किरदार से पहचान मिली। आयज़ा ने इसके बाद कई कामयाब प्रोजेक्ट्स किए और अपनी परफॉर्मेंस के लिए कई अवार्ड जीते। आयज़ा की मजमूई मालियत का तखमीना तकरीबन $1 मिलियन है, जिससे वो पाकिस्तान की अमीर तरीन अदाकाराओं में से एक बनती हैं। वो भी कई मारूफ ब्रांड्स की ब्रांड एम्बेसडर रह चुकी हैं और सोशल वर्किंग के काम भी करती रहती हैं। पाकिस्तानी एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री ने दुनिया के चंद बासलाहियत अदाकार और अदाकाराएं पैदा की हैं। उन अफराद ने न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि बैनुल अक़वामी सतह पर भी पहचान हासिल की और उन्हें दुनिया के अमीर तरीन अदाकारों में शामिल किया गया। फवाद खान $25 मिलियन के साथ इस फहरिस्त में सरे फहरिस्त हैं। उसके बाद माहिरा खान, हमजा अली अब्बासी, अली अफसर, इमरान अब्बास, हुमायूं सईद, फहद मुस्तफ़ा, सबा कमर, बिलाल अब्बास खान और आयज़ा खान शामिल हैं। इन अदाकारों और अदाकाराओं ने अपने करियर में कामयाबी हासिल करने के लिए सख्त मेहनत की और मुख्तलिफ समाजी कामों में हिस्सा लिया। तो जनाब, ये थी आज की वीडियो। उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। मिलते हैं किसी नई वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।